नहीं नहीं यार, मैं कहीं नहीं आऊँगा पार्टी वार्टी में। ये अंग्रेज़ों के चोचले ना मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है। तुमको तो पता ही है। अरे नहीं यार, फैमिली का कोई प्लान वान नहीं है। है ना? तो समझ ले कि बस हम नहीं आ सकते पार्टी में। मुझे नहीं पसंद है मतलब नहीं पसंद है। चोचलेबाजी अंग्रेज़ों की नहीं चाहिए मुझे।
इनका तो हर साल का यही ड्रामा है। जब भी नया साल आता है, मुँह बना के घर में बैठ जाते हैं। सब यार दोस्त जाते हैं, लेकिन ये हैं कि कहीं भी लेके नहीं जाते। कम से कम मुझसे तो पूछ लिया करें कि मेरी भी इच्छा होती है न्यू ईयर में जाने की, सब फ्रेंड्स जाती हैं मेरी। लेकिन नहीं, करेंगे वही जो उनको करना है।
क्या हुआ? चेहरे पे बारह क्यों बजा रखे हैं? क्या हो गया है तुमको? क्या बड़बड़ाए जा रही हो? कब से मैं देख रहा हूँ। अरे जब तक बताओगे नहीं तो मुझे कैसे पता चलेगा? मैं कोई अंतर्यामी तो हूँ नहीं। दिक्कत क्या है तुमको?
मन ही मन नहीं बड़बड़ाऊं तो और क्या करूँ? सुनते तो हो नहीं कभी मेरी। जो तुम्हारी मर्ज़ी होती है, करते तो वही हो। तो और क्या करूँ बड़बड़ाने के अलावा और कुछ कर भी तो नहीं सकती।
ऐसा क्या कर दिया है मैंने जो तुम इतना बड़बड़ा रही हो?
क्या कर दिया का क्या मतलब है? कभी सुनी है तुमने आज तक मेरी? करते तो वही हो अपनी मनमानी।
अच्छा तो बताना जरा ऐसा कौन सा काम कर लिया है मैंने तुमसे बिना पूछे? अरे जब तक बताओगी नहीं क्या समस्या है तो मैं कैसे तुमको बताऊँगा कुछ? साफ़ साफ़ बताओ क्या समस्या है।
चलो अब इतने भोले भी मत बनो, जैसे कि तुमको कुछ पता ही नहीं है। बता के भी क्या होगा? करोगे तो वही जो तुमको करना है। नहीं बताना मुझे कुछ भी।
अरे सुनो तो कहाँ जा रही हो? बताओ बताओ भाई, क्या नाराज़गी है बताओ तो सही।
तुमको तो कोई इंटरेस्ट है नहीं न्यू पार्टी में जाने का या न्यू ईयर मनाने का। कभी मेरे से पूछा है? मेरी सारी सहेलियाँ जाती हैं, लेकिन कभी तुमने आज तक मुझसे पूछा तक नहीं कि कहीं जाना है कि नहीं जाना है। बस किसी का फ़ोन आए, हमको जाना ही नहीं है। ऐसा है, हमारी फैमिली के साथ भी कोई प्लानिंग नहीं है, कोई बात होती है क्या?
अच्छा भाई तो साफ़ साफ़ बताओ प्रॉब्लम क्या है? बड़बड़ाओ मत ऐसे। क्या दिक्कत है?
अच्छा तो फिर सुनो मेरी बात। पहले ये बताओ कि तुमने अपने दोस्त को मना क्यों किया new year party में जाने के लिए? अगर तुम्हें नहीं जाना है तो मत जाओ, लेकिन परिवार वालों का तो सोचो। हमसे तो पूछो कि हमें जाना है कि नहीं जाना है, हमारा भी मन करता है पार्टी में जाने का। हमारे सारे फ्रेंड जाते हैं, हम भी एंजॉय करना चाहते हैं न्यू ईयर। और जब से शादी होके आई हूँ ना, हर साल का तुम्हारा यही नाटक है। ना खुद कहीं जाते हो, ना हमको कहीं जाने देते हो।
कौन सी पार्टी और कौन सा न्यू ईयर? ये सब अंग्रेज़ों के बनाए हुए चोचले हैं, समझ में आया? और हमारा नया साल कब से एक जनवरी को आने लग गया? कहाँ पर लिखा है?
बस, हो गए शुरू तुम्हारे ज्ञान की बरसात, अब झेलो। मुझे तो पहले से ही पता था, यही नाटक करोगे तुम्हारा हर साल का यही है। ज्ञान देने बैठ जाओगे। अरे पूरी दुनिया का नया साल है तो क्या तुम पूरी दुनिया से अलग हो? उनका नया साल अलग और तुम्हारा स्पेशल नया साल अलग होता है। पूरी दुनिया तो पागल है, बस एक तुम ही होशियार पैदा हुए हो कि सारी दुनिया एक जनवरी को नया साल मनाती है और तुम भगवान जाने कहाँ जाते हो।
अरे दुनिया का क्या है? दुनिया कुएँ में कूदेगी तो क्या तुम भी कूदोगी? कुछ खुद का अकल है या नहीं?
हाँ नहीं है मुझे अकल। हाँ कूदूँगी मैं भी। मुझे कुछ भी नहीं पता। मुझे न्यू ईयर मनाना है तो मनाना है, बस।
अच्छा तो ये बात है मतलब तुम ऐसे नहीं मानोगी। चलो ठीक है, मैं तुम्हें खुद न्यू ईयर की पार्टी में लेके जाऊँगा। और वहाँ से आने के बाद मुझे सिर्फ़ एक ऐसी चीज़ बताना जिसे देखकर अच्छा लगे, या ये अच्छी चीज़ है नए साल में जो लोग करते हैं, अंग्रेज़ों के ज़माने से जो करते आ रहे हैं।
इसमें बताना क्या है कि क्या अच्छा है? सब कुछ अच्छा अच्छा ही तो है। सब लोग एक दूसरे से मिलते हैं, पार्टी करते हैं, एंजॉय करते हैं। नए साल आने की खुशी में सेलिब्रेट करते हैं, केक काटते हैं, खाना पीना खाते हैं, साथ में मस्ती करते हैं, और क्या चाहिए खुश होने के लिए?
क्या करते हैं उस पार्टी में? दारू पीते हैं, ड्रग्स लेते हैं, नशे कर करके धुत पड़े रहते हैं और लड़कियाँ, उनका तो बोलो ही मत। फ्रीडम और एंजॉयमेंट के नाम पे अश्लील कपड़े पहनकर घूमती रहती हैं। नशे में इतना धुत रहते हैं कि कुछ होश ही नहीं रहता है। कौन कहाँ आ रहा है, जा रहा है, किसके साथ आ जा रहा है, कौन कहाँ हाथ लगा रहा है। मतलब मर्यादा की तो धज्जियाँ उड़ा के रख देते हो और इसे बोलते हो एंजॉयमेंट। अगर तुम इसे नया साल का एंजॉयमेंट कहती हो तो लानत है ऐसे नए साल एंजॉयमेंट पर। और मुझे गर्व है कि मैं कभी ऐसी गंदी पार्टी का हिस्सा नहीं बना और ऐसे अंग्रेज़ों के चोचलों की ये नई पार्टी में कभी शामिल भी नहीं हुआ, समझी? और मुझे गर्व है अपने sanatani dharm पर, जिस पे कभी भी ऐसे घटिया काम नहीं होते नए साल पर।
तो आज के ज़माने में एंजॉयमेंट तो इसी को कहते हैं। चलो आप ही बता दो कि sanatani dharm के नए साल में ऐसा क्या होता है। जरा मैं भी तो जानूं, और ये भी बता दो, आता कब है तुम्हारा नया साल?
पहली बात तो तुम्हारे अंग्रेज़ों के नए साल की तरह आधी रात को हमारा नया साल नहीं शुरू होता है। सूर्योदय के साथ चैत्र प्रतिपदा और नवरात्रि स्थापना के दिन शुरू होता है हमारा नया साल। माता पिता को प्रणाम करके, भगवान का पूजन करके, गायों को चारा खिला के, गरीबों में दान करके, सब प्राणियों का भला करने की कोशिश करके ऐसे मनाया जाता है हमारा नया साल। ऐसे तुम्हारे अंग्रेज़ों के ज़माने के नए साल के जैसे नहीं कि कोई भी दारू नशा करके कहीं भी धुत पड़ा है, घर वालों को परेशान कर रहा है, माँ बाप परेशान हो रहे हैं, हमारा बच्चा कहाँ पड़ा है। और एक सबसे बड़ी बात बताऊँ, हमारे sanatani dharm के नए साल को सिर्फ़ हम सनातनी ही नहीं, पूरी प्रकृति ही मनाती है। बसंत ऋतु के समय ना फूल पत्ते सब नए आते हैं, पूरी प्रकृति इतनी सुंदर हो जाती है, तब सच में लगता है कि नया साल है। पक्षियों के चहचहाने की आवाज़ आती है, वो कितने खुश होते हैं। और इन सब के साथ हम दिन के उजाले में सबको नए साल की शुभकामनाएँ देते हैं, तुम्हारे जैसे आधी रात को नहीं। तुमको पता है, रात में जागना और ये सब काम करना राक्षसों का काम है। पहले के जमाने में निशाचर बारह बजे रात को ये सब काम करते थे। बड़े आए हैप्पी न्यू ईयर।
और ये तो मैंने अभी तुमको सिर्फ बताया है प्राकृतिक बदलाव, अब तुम और सुनो धार्मिक और सांस्कृतिक कारण भी कि नौ वर्ष कैसे मनाया जाता है हमारे सनातन धर्म में। इसी दिन सूर्योदय के साथ ही ब्रह्मा जी ने ना इस सृष्टि की रचना शुरू करी थी। रामनवमी के दिन राम जी का जन्मदिन होता है और उससे नौ दिन पहले राम जी का जन्म महोत्सव शुरू होता है। और इसके साथ साथ चक्रवर्ती सम्राट विक्रमादित्य, राजा राम और राजा युधिष्ठिर का राज्याभिषेक भी इसी दिन हुआ था। अब बता, कौन सा नया साल मनाना है तुझे? ये एक जनवरी वाला नशेड़ियों का जो धुत होके पड़े रहते हैं, या हमारे सनातन धर्म का जिसपे हर हिंदुस्तानी और हर सनातनी को गर्व है? और आप लोग भी बताइए कि आपको कौन सा नया साल मनाना है। और अगर आपको ये पसंद आया हो तो आप अपने परिवार, दोस्त जनों सबके बीच में शेयर करिए, ताकि वो भी ऐसे गलत कामों से बच सके और हमारा जो asli naya sal है ना उसे मनाएं।